नमस्कार साथियों, अगर आप लोग भी स्टेट पीसीएस और सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाली है। और अभी तक आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोगों ने आपका वनडे एग्जाम को ध्यान में रखते हुए जीके जीएस को बहुत सारी क्लासें कवर की हुई हैं। लेकिन आप सभी जानते हैं कि स्टेट पीसीएस हो जिसमें आपका एमपीपीएससी, यूपीपीसीएस, बिहार पीसीएस, राजस्थान, छत्तीसगढ़, इस तरह के आप देखते हैं कि तमाम स्टेट आपके अपने एग्जाम पीसीएस के करवाता है। या सिविल सर्विस यानी कि UPSC, आईएएस की बात कर रहा हूं। इसमें आप लोगों ने देखा होगा कि आपके सामने वनडे एग्जाम में तो एक लाइन में लाइन में क्वेश्चंस आ जाता है, आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई दिखाई दे रहा होगा। देखिए इस तरह से आप देखते होंगे कि वनडे एग्जाम में जैसे एसएससी, बैंक, रेलवे, या आप देखते होंगे कि शिक्षक भर्ती आपके राज्य में होती रहती है, पुलिस भर्ती, दरोगा, इस तरह के तमाम एग्जाम होते हैं। उसमें इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है कि आप देखिए एक लाइन में आपसे क्वेश्चंस करेगा कि भारत का पहला विदेश मंत्री कौन था, और नीचे आपको चार ऑप्शन दे देगा, लाल बहादुर शास्त्री, अटल बिहारी वाजपेयी, गुलजारी लाल नंदा और जवाहरलाल नेहरू। इन चार ऑप्शन में से आपको एक चुनकर सही आंसर देना होता है। लेकिन स्टेट पीसीएस और सिविल सर्विस में ऐसा नहीं है। आप सभी जानते हैं कि अगर स्टेट पीसीएस और सिविल सर्विस आपको निकालना है तो हर सब्जेक्ट को आपको विस्तार से पढ़ना होगा। बिना विस्तार से पढ़े, बिना विस्तार से गहन अध्ययन किए आप कोई भी स्टेट पीसीएस और सिविल सर्विस पास नहीं कर सकते हैं। मैं तो यहां तक कहता हूं कि आप लोग किसी भी स्टेट की तैयारी कर रहे हैं पीसीएस की या सिविल सर्विस की, आपको एनसीईआरटी सबसे पहले पढ़ लेनी चाहिए। कम से कम दो से तीन बार आप लोगों को एनसीईआरटी पढ़ लेनी चाहिए। और हम लोगों ने भी कवर की हुई है, आप सभी को मालूम ही है। अब बात आती है कि स्टेट पीसीएस और सिविल सर्विस प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए हमें कुछ क्लासें लेनी चाहिए, और ये पूरा ऐसा पैकेज होना चाहिए कि इसके बाहर आप देखिए कि कोई क्वेश्चंस ना जाए। ये बात तो आप सभी जानते हैं कि हमारी तरफ से जितना रहेगा उतना मटेरियल आपको उपलब्ध करवा देंगे, उतना विस्तार से पढ़ लेंगे। लेकिन ना तो आज तक हुआ है और ना ही ऐसा कभी होने वाला है कि हम लोग सभी पढ़ाएं या कोई भी कहीं भी टीचर कोई पढ़ाए और सौ में सौ परसेंट वो फंस जाए। आप देखते हैं कि आप लोग सिविल सर्विस का प्रीलिम्स देते होंगे तो 48 से 50 क्वेश्चंस अगर आप लोग सही कर लेते हैं तो आपका प्रीलिम्स क्लियर हो जाता है। आप समझ रहे हैं, कोई 100 में 100 क्वेश्चंस सही कर दे, मुझे तो नहीं लगता है कि संभव है ऐसा।
क्योंकि जिस तरह से आपने देखा होगा कि उसमें क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बड़ा भ्रमित करने वाले होते हैं। एक आपके सामने स्क्रीन पर सिविल सर्विस में जिस तरह का क्वेश्चंस पूछ लेता है, स्टेट पीसीएस में जिस तरह का क्वेश्चंस पूछता है, वो दिया गया है। ये पूछ रहा है दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन सार्क के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। इसका सचिवालय म्यांमार में है, भारत भी इसका सदस्य है और इसकी स्थापना ब्रिक्स की स्थापना के बाद हुई थी। और आपको एक और बात बता देता हूं, इसमें तो तीन कथन दिए गए, हो सकता है कि आपको चार पांच छह कथन तक दे दे और फिर आपको नीचे चार विकल्प दे दे ए बी सी डी के रूप में, और आपसे कहे कि एक, एक में एक दो तीन सही है, दो तीन चार सही है, एक दो तीन पांच सही है। तो इसलिए कहते हैं कि आप सभी को मालूम हो जाना चाहिए कि बिना इतिहास को विस्तार से पढ़े, बिना भूगोल को विस्तार से पढ़े, बिना संविधान राज्य व्यवस्था को विस्तार से पढ़े, इकोनॉमी को विस्तार से पढ़े या फिर साइंस को बिना विस्तार से पढ़े सिलेक्शन नहीं होने वाला है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, स्टेट पीसीएस, और स्टेट पीसीएस कहने का मतलब होता है कि सभी स्टेट पीसीएस इसमें शामिल हो जाते हैं, और सिविल सर्विस यानी कि UPSC को ध्यान में रखते हुए, UPSC और स्टेट पीसीएस प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए हम लोग सभी क्लासें कवर करने वाले हैं। और इसके लिए एक आपकी सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना देता हूं और इसका नाम रख देता हूं UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। फिर से सुन लीजिए आप लोग इस प्लेलिस्ट सूची का नाम, क्योंकि आप लोगों को इस प्लेलिस्ट सूची को कवर करना होगा अगर आप लोग स्टेट पीसीएस सिविल सर्विस की तैयारी करते हैं तो। समझ रहे हैं आप लोग, UPSC state PCS prelims special classes के नाम से रहेगा। और आप कह सकते हैं कि ये आपका फाउंडेशन कोर्स होगा, यानी कि आप देखिए कि आपकी नींव डलेगी इससे, और ये सभी क्लासें जब आपकी कवर हो जाएंगी तो उसके बाद हम लोग मुख्य परीक्षा मेन एग्जाम को ध्यान में रखते हुए क्लासें आपकी कवर करेंगे। एक बार फिर से कह रहा हूं, आप लोग अगर सिविल सर्विस की तैयारी शुरू कर रहे हैं, स्टेट पीसीएस की तैयारी शुरू कर रहे हैं, तो इन क्लासों को आप लोग एक से दो बार जरूर सुन लीजिए, जरूर कवर करिए आप लोग, उसके बाद ही आप लोग मुख्य तैय-, मुख्य परीक्षा की तैयारी करिएगा। तो मुझे लगता है कि आपका बेहतर स्कोर रहेगा और बेहतर आप लोग समझ में समझ पाएंगे। और मुझे लगता है कि आप लोग देखिए, चाहे आपका संविधान हो, प्राचीन भारत का हो, या फिर आप देखिए कि आपका जो भूगोल है, या आप देखते हैं कि संविधान राज्य व्यवस्था है, या इकोनॉमी है, या आप देखिए सामान्य विज्ञान है, पर्यावरणीय पारिस्थितिकी, जैव विविधता, जलवायु परिवर्तन, ये सभी स्टेट पीसीएस में भी आते हैं और आप देखते हैं कि UPSC में भी इसी तरह का सिलेबस रहता है। तो मुझे लगता है कि इन्हें हम लोग अगर कवर कर लेते हैं तो आपका प्रीलिम्स तो क्लियर हो जाएगा, प्रीलिम्स कवर हो जाएगा। और करंट के लिए आप सभी से कहता भी हूं कि एक न्यूज़पेपर आप लोग फॉलो करते रहिए, और दूसरी बात है कि आप मैगजीन आती रहती है उन्हें भी पढ़ते रहिए, और समय समय मिलता है तो हम लोग भी आप देखते हैं कि आपका करंट अफेयर्स कवर करवा देते हैं। तो हम इन क्लासों में आखिर आने वाली जो भी क्लासें रहेंगी इसमें पढ़ने क्या है, पढ़ेंगे क्या आखिर, तो इसमें हम लोग पेपर फर्स्ट, और बात एक बता देता हूं, एमपीपीएससी, यूपीपीएससी और यूपीएससी आईएएस, इन तीनों पर हम लोग विस्तार से बात कर चुके हैं। और आपने देखा होगा कि इसमें किस तरह का पाठ्यक्रम रहेगा, इसका पैटर्न किस तरह का रहेगा, किस तरह के पेपर होते हैं, कितने नंबर के पेपर होते हैं, कितने क्वेश्चंस होते हैं, इन सब पर बात की हुई है। तो आप लोग एक बार प्लेलिस्ट सूची में जाकर जरूर देख लीजिएगा। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग और आपका संघ लोक सेवा आयोग, इन तीन प्लेलिस्ट सूची को आप लोग अपने हिसाब से कवर कर सकते हैं। और अगर आप लोगों ने देखा होगा, थोड़ा बहुत पढ़ा होगा, तो आप सभी को मालूम होगा कि UPSC हो चाहे आपका स्टेट पीसीएस हो, इसमें प्रीलिम्स में आपके दो पेपर होते हैं। पहला पेपर आप देखते हैं कि सामान्य अध्ययन पेपर फर्स्ट कहलाता है और दूसरा पेपर आप लोग जिसे सी सेट कह देते हैं। और आप देखते होंगे कि सी सेट में केवल आपको क्वालिफाई करना होता है, लेकिन जो पहला पेपर होता है इसी के आधार पर आपकी मेरिट लिस्ट बनती है और आप लोग मुख्य परीक्षा में पहुंच पाते हैं। और अगर आप लोग थोड़ा बहुत पढ़े पढ़ लेते हैं तो आपका सी सेट जो होता है ना, दूसरा पेपर, वो आराम से कवर हो जाता है। मेन पेपर रहता है आपका पहला ही, और इसमें आप देखेंगे कि आपके 100 क्वेश्चंस रहेंगे, 200 नंबर का रहेगा। ये UPSC की बात कर रहे हैं, ठीक है। और इसमें आप देखेंगे दो घंटे को घंटे का आपको समय मिलेगा। और इसमें आपकी भारत और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की वर्तमान घटनाएं यानी कि करंट अफेयर्स, तो अभी हम लोग करंट अफेयर्स को कवर नहीं करेंगे इस प्लेलिस्ट सूची में। अभी हम लोग क्या कवर करेंगे, भारत का इतिहास। और भारत के इतिहास में हम लोग प्राचीन भारत का इतिहास देखेंगे, मध्यकालीन भारत का इतिहास देखेंगे, आधुनिक भारत का इतिहास हम लोग देखेंगे। और ये सभी आपकी बहुत ही विस्तार से रहेंगे। क्या रहेंगी, बहुत ही विस्तार से क्लासें रहेंगी, ठीक है। फिर हम लोग भारत और भारत विश्व भूगोल और भौतिक सामाजिक भारत और विश्व का आर्थिक भूगोल हम लोग देखेंगे।
भूगोल कवर हो जाएगा आपका, तो उसके बाद हम लोग भारतीय राजनीति और शासन व्यवस्था को देखेंगे, संविधान को देखेंगे, राजनीतिक व्यवस्था को देखेंगे, पंचायती राज को देखेंगे, सार्वजनिक नीति को देखेंगे, अधिकार मुद्दे देखेंगे। जब आपका संविधान कवर हो जाएगा तो हम लोग आर्थिक और सामाजिक विकास, सतत विकास, गरीबी, समावेशी, जनसांख्यिकी, सामाजिक क्षेत्र की पहलें, इन पर बात करेंगे। फिर हम लोग पर्यावरण, पर्यावरणीय पारिस्थितिकी पर बात करेंगे, जैव विविधता, जलवायु परिवर्तन पर बात करेंगे। फिर आपका सामान्य विज्ञान हम लोग देख लेंगे। सीधी सी बात अगर हम लोग कहा जाए तो हम लोग इन सभी क्लासों में इतिहास कवर करेंगे, भूगोल कवर करेंगे, अर्थव्यवस्था कवर करेंगे और संविधान को भी कवर करेंगे, साइंस को भी हम लोग कवर करेंगे। और यही आप सभी जानते हैं कि ओवरव्यू, ओवरव्यू एक तरह से कहें तो आप सभी जान को मालूम होना चाहिए कि ये आपका प्रीलिम्स में इन्हीं से क्वेश्चंस आते हैं। और इन्हें अगर आप लोग कवर कर लेते हैं तो मुझे लगता है कि वनडे एग्जाम तो आराम से आप लोग और आसानी रहेगी आपको पास करने में, क्योंकि जब आप इतिहास को विस्तार से पढ़ेंगे तो आपके पास फैक्ट होंगे। एग्जामिनर कहीं से भी क्वेश्चंस उठा के फेंके, आप लोग बता पाएंगे कि हाँ लीजिए इसका आंसर ये है। और अगर आप लोग वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो मेरा मानना है कि आपको प्लेलिस्ट सूची में काफी मटेरियल मिला हुआ है, उतना ही कवर कर लीजिए। लेकिन सिविल सर्विस वालों और सिविल सर्विस की तैयारी करने वालों और यू स्टेट पीसीएस, खासकर UP PCS, Bihar, Rajasthan, Madhya Pradesh PCS, MP PSC की बात कर रहा हूं, इन लोगों को ये क्लासें जरूर कवर करनी चाहिए, क्योंकि आप देखते हैं कि उन्हें बिना विस्तार पढ़े कुछ नहीं उखड़ने वाला है। आपको विस्तार से पढ़ना ही होगा, आपका लूसेंट से काम नहीं चलने वाला, किरण सामान्य ज्ञान से काम नहीं चलने वाला, आपको विस्तार से पढ़ना ही पड़ेगा। और समय रहते हुए पढ़ लीजिए तो हो सकता है कि आपको पछताना ना पड़े। तो इस प्लेलिस्ट सूची को फिर से एक बार सुन लीजिए, UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से आपकी ये प्लेलिस्ट सूची रहेगी और इसमें सभी आपकी क्लासें मिलती रहेंगी और एक एक चैप्टर हम लोग कवर करेंगे, इसलिए लंबा टाइम लगेगा, स्वाभाविक सी बात है, लेकिन बड़े मजे तरीके से हम लोग बिंदास पढ़ते रहेंगे। अगर आपका भी कोई सुझाव रहेगा बीच में, सलाह देना चाहते हैं आप, तो आप देते रहिएगा। आप नीचे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, जीमेल भी आप लोगों के पास मेरी होगी, फेसबुक पेज भी है, इंस्टाग्राम है, ट्विटर है, जहां आप लोगों को सुइटेबल लगे वहां आप लोग अपना सजेशन दे सकते हैं, सुझाव दे सकते हैं, उस पर भी विचार किया जाएगा, उसा भी, उसे भी माना जाएगा अगर अच्छा रहेगा तो।
ठीक है, तो इस बात को जरूर याद रखिएगा। और केवल मैंने UPSC प्रीलिम्स का सिलेबस पहले पेपर का बताया हुआ है, बाकी आप लोग डाउनलोड कर लीजिए, सभी स्टेट पीसीएस में देख लीजिए, ऐसा ही रहेगा लगभग आपको देखने को, ये सब्जी सब्जेक्ट आपके जरूर रहेंगे उनमें भी। ठीक है, चलिए तो हम लोग मिलते हैं, आप लोग एंजॉय करिए और अभी भी बताइए अगर कुछ और सुझाव हैं तो इनमें भी हम लोग संशोधन करके आपका जो भी रहेगा आते रहेंगे। ठीक है।